दोस्तों, देश के कई राज्यों में बीते दिनों हिंसा देखने को मिली। जब रामनवमी का अवसर था, लोग शोभा यात्रा निकाल रहे थे, तब तथाकथित लोगों के जरिए हिंसा को भड़काने के लिए, दंगा फैलाने के लिए और खासकर मस्जिदों पर हमला करने के लिए काफी ज्यादा उतारू देखा गया। लेकिन एक बार फिर से ये हिंसा जब शांत हो गई थी तो इस हिंसा को भड़काने के लिए जमशेदपुर में फिर से एक बार हिंसा देखने को मिली है। हिंसा की ऐसी तस्वीर सामने आ रही है जहां पर जमशेदपुर में दो समुदाय के बीच जबरदस्त तरीके से पथराव होना शुरू हो गया। जबरदस्त तरीके का जो है फिर पथराव होते होते हिंसा में ये मामला जो है तब्दील हो गया। फिलहाल जमशेदपुर के अंदर स्थिति जो है वो बहुत नाजुक बताई जा रही है और स्थिति को कंट्रोल पाने के लिए धारा 144 भी झारखंड पुलिस, जमशेदपुर पुलिस की तरफ से लगा दी गई है। लेकिन अक्सर ऐसी चीजें हमारे देश में देखने को मिल रही है। जब भी कोई त्यौहार होता है, कोई फेस्टिवल होता है, तो इन चीजों को ज्यादा तवज्जो दिया जाने लगता है। पिछले साल भी आपने देखा कि रामनवमी के अवसर पर, हनुमान जयंती के अवसर पर ऐसी हिंसात्मक तस्वीरें सामने आई, जहां पर मुसलमानों को टारगेट करने के लिए एक से बढ़कर एक विवादित बयानबाजी की गई, विवादित नारे लगाए गए, मस्जिदों पर झंडा फहराया गया। ठीक इस बार भी वैसे ही कुछ तस्वीर देखने को मिली। बिहार से लेकर बंगाल तक, बंगाल से लेकर गुजरात और हल्का फुल्का मध्य प्रदेश और इन तमाम राज्यों में ये हिंसा देखने को मिली। लेकिन इस हिंसा को कैसे मुसलमानों के ऊपर इल्जाम लगाया गया, आरोप लगाया गया, मुसलमानों को पत्थरबाज गोदी मीडिया की तरफ से बताया गया। सुधीर चौधरी ने तो एक प्रोग्राम ही तैयार किया ब्लैक एंड व्हाइट, जिसमें सब कुछ ब्लैक ही ब्लैक था, सिर्फ मुसलमानों को बदनाम करने के लिए। हालांकि जिस तरीके से बिहार में हिंसा हुआ, बिहार के दो जिलों में हिंसा हुआ, नालंदा में और बिहार शरीफ में, और उन हिंसा के जो मास्टरमाइंड थे, जो साजिश करता थे, उनके बारे में बिहार पुलिस हर रोज कोई ना कोई खुलासा कर रही है, हर रोज कोई ना कोई बातें कर रही है कि कैसे जो है इस पूरे हिंसा का मास्टरमाइंड जो है तथाकथित संगठन बजरंग दल के लोगों का नाम सामने आया। इनफैक्ट कल तो बिहार पुलिस के सामने बजरंग दल के एक कार्यकर्ता ने खुद को सरेंडर किया। एक ग्रुप बनाया गया जिसमें इस हिंसा का पूरा प्लानिंग जो है इस तथाकथित संगठन के कई लोगों के जरिए किया गया। लेकिन जिस तरीके से आज एक बार फिर से जमशेदपुर के अंदर जो हिंसा हुई है उसको लेकर क्या खबरें आ रही है दोस्तों, मैं आपको इस वक्त स्क्रीन पर दिखा दूं कि कैसे जो है झारखंड में अचानक माहौल बिगड़ गया।
हिंदुस्तान की खबर है, हिंदुस्तान इस खबर को लिखता है कि रामनवमी के बाद झारखंड में फिर भड़की हिंसा, पत्थरबाजी, दुकानों में लगाई आग, कई लोग घायल हो गए, जिसमें यह भी बताया जा रहा है कि पुलिसकर्मी भी घायल हो गए हैं। झारखंड में रामनवमी के बाद से ही माहौल बिगाड़ने की कोशिश जो है वो होती रही। आखिरकार जमशेदपुर शहर में फिर से हिंसा भड़क ही गई। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि शहर के शास्त्री नगर में धार्मिक झंडे के कथित अपमान के आरोप में जो है ये पथराव हुआ और दुकानों में आगजनी कर दी गई, वाहनों को तोड़-फोड़ दिया गया। उन्माद भीड़ के हमले में कुछ पुलिसकर्मी भी घायल हो गए हैं। बवाल बढ़ता देख आरपीएफ को लगाया गया और इसके अलावा बड़ी संख्या में पुलिस कर्मियों को तैनात कर क्षेत्र में निषेधाज्ञा लागू कर दिया गया, यानी कि धारा 144 जो है वो लागू कर दिया गया। पुलिस सूत्रों के अनुसार अगर बात की जाए तो कदमा थाना क्षेत्र के शास्त्री नगर में शनिवार रात से ही तनाव जो है वो देखने को मिला। दरअसल एक स्थानीय संगठन के सदस्य ने रामनवमी के झंडे पर मांस का टुकड़ा होने का आरोप लगाकर इस हिंसे को भड़कावा दिया और फिर ये देखते देखते इतना ज़्यादा भड़क गया कि स्थिति अंडर कंट्रोल हो गई। ईंट पत्थर सब कुछ बरसने लग गया है। कुछ ट्वीट्स है, कुछ वीडियोस फुटेज सामने आ रहे हैं दोस्तों झारखंड का के जमशेदपुर में, जहां पर सीधे तौर पर पुलिस प्रशासन को मारते हुए देखा जा सकता है। वीडियो में साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि पुलिस प्रशासन कैसे डंडों से पीट रहे हैं। कुछ ट्वीट्स के जरिए मैं आपको दिखा दूं दोस्तों कि इस वक्त सोशल मीडिया पर झारखंड मामले को लेकर क्या कुछ लोगों के जरिए लिखा जा रहा है, क्या कुछ लिखा है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस वक्त मैं आपको पढ़कर भी बता दूं कि क्या कुछ जो है इनकी तरफ से लिखा गया है। ये लिखते हैं कि जमशेदपुर के शास्त्री नगर की शांत सड़कों के बीच सांप्रदायिक हिंसा की एक बीभत्स घटना के ने समुदाय को झकझोर के रख दिया है। 8 अप्रैल के दुर्भाग्यपूर्ण दिन पर हिंदू चरमपंथियों के एक समूह ने अपने मुस्लिम भाइयों की कई दुकानों में आग लगा दी गई है। खबर ये निकलकर सामने आ रही है दोस्तों कि जो दुकानें जलाई गई हैं वो ज़्यादातर मुस्लिम समुदाय से है, ऐसा सोशल मीडिया यूजर्स के जरिए लिखा जा रहा है। मोहम्मद आसिफ खान जो है वो भी कई वीडियो शेयर करते हुए आग लगाने वाला वीडियो जो है, दुकानों को जलाने वाला वो शेयर किया। हालांकि इस वीडियो को हम दिखा नहीं सकते, लेकिन इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा गया है कि जमशेदपुर झारखंड में क्या हो रहा है, आगजनी और दंगे की घटनाएं हो रही है, मुसलमानों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है, मुसलमानों की दुकानों को भी जलाया गया और उसके बाद मुसलमानों को जो है पुलिस प्रशासन ने गिरफ्तार भी कर लिया नमाज पढ़ते पढ़ते। मोहम्मद आसिफ खान फिर से लिखते हैं कि Hindutva mob goes off rampage in Jamshedpur in Jharkhand. किस तरीके से जो है इस झारखंड के अंदर हिंदुत्ववादी भीड़ जो है उग्र हो गई और मुसलमानों की दुकानों को जलाते हुए नजर आई। तो ऐसी तस्वीरें इस वक्त आपको स्क्रीन पर दिखा रही हूँ दोस्तों कि ये हालात जो है जमशेदपुर के अंदर बना हुआ है। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल दोस्तों कि कैसे मीडिया का जो एक बड़ा धड़ा है, बड़ा जो तबका है, जैसे ही रामनवमी को लेकर पत्थरबाजी की जो खबर सामने आई, कई ऐसे वीडियो सामने आए दोस्तों जहां पर मस्जिदों में पत्थर फेंके गए, झंडा लगाए गए और विवादित नारे तक लगाए गए। लेकिन गोदी मीडिया ने सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों को टारगेट किया। और जैसे ही बिहार की तस्वीरें सामने आई, बंगाल की तस्वीरें सामने आई और आरोपियों का जो पहचान होने लगा और इन आरोपियों में किन किन लोगों के नाम आए हैं वो आप अच्छी तरीके से जानते हैं, किन संगठनों के लोगों के नाम आए हैं। लेकिन मीडिया जो है, जो हमारी प्यारी ईमानदार मीडिया, गोद में बैठी हुई मीडिया, इस पर एक भी खबर करती हुई नजर नहीं आई, बताते हुए नजर नहीं आई कि इस हिंसा का मास्टरमाइंड कौन था। और मुसलमानों को बदनाम करने के लिए ऐसे तमाम ट्रिक्स हैं जो इन मीडिया के जरिए तो किया ही जाता है, लेकिन सोशल मीडिया पर जो कुछ कट्टरपंथी लोग हैं वो भी इसको पूरी तरीके से फैलाने की कोशिश करते हैं और जैसे ही कुछ संगठनों का नाम आता है फिर इनके मुंह में दही जम जाता है। ठीक उसी तरीके से जमशेदपुर के अंदर भी बताया जा रहा है, जैसा कि सोशल मीडिया यूजर्स के हवाले से लिखा जा रहा है कि मुसलमानों को पूरी तरीके से टारगेट किया गया है, झंडे के नाम पर, धार्मिक झंडे के नाम पर। ये जो बलवा है, ये जो हंगामा है, ये जो फसाद हुआ है, ये सब काम जो है सिर्फ और सिर्फ धार्मिक झंडे के नाम पर हुआ है। अब आगे की कार्रवाई किस तरीके से होती है, कैसे होती है, ये तो वक्त ही बताएगा दोस्तों, पता ही चल जाएगा कि आगे क्या और किस तरीके से कार्रवाई होने वाला है। लेकिन फिलहाल जमशेदपुर के अंदर स्थिति जो है वो बहुत ही भयावह नजर आ रही है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।